इस वीडियो में हम देखेंगे पार्ट्स ऑफ यूटेरस और उसके रिलेशंस, ठीक है। तो इस डायग्राम पे देखो, ये वाला डायग्राम आपको बनाना है, ठीक है। इसमें जो एक जो गार्डन्स डक्ट दिख रही है, यूफोरॉन और जो पैराफोरॉन, ये जो है हमने एम्ब्रियोलॉजी के वीडियो में बता बता दी हैं, तो आप उसमें जाके देख सकते हो, ठीक है। अब चलते हैं इसमें देखो, ये जो है सबसे पहले देखो, ये जो हम सेक्शन लिया गया है, ये क्या है, पोस्टेरो सुपीरियर साइड का लिया गया, ठीक है। पोस्टेरो सुपीरियर से जो क्लियरली दिख बीच से ट्रांजेक्शन लेके जो इस टाइप से बनाया गया। तो इसमें सिंपल सा है, ये डायग्राम समझ में आया होगा कि कहाँ से लिया गया है। अब इसके बाद जो है आपने एंटीवर्जन एंटीफ्लेक्शन देखे होंगे कि हमारा जो यूट्रस रहता है वो झुका रहता है, किस कितने डिग्री पे, 90 डिग्री पे, जिसको हम एंटीवर्जन कहते हैं, और एंटीफ्लेक्शन ये सब देख चुके हैं ना। अभी हमने इसको स्ट्रेट करके देख रहे हैं इसका पूरा पार्ट। तो इसके पार्ट्स में देखो, सबसे पहले होता है फंडस, बॉडी और टू लेटरल सरफेस और एक सर्विक्स होती है। फंडस वाला पार्ट ये दिख रहा है सिंपल सा इसका, ठीक है, ये फंडस है, और फंडस के बाद ये बॉडी, और बॉडी के साइड में जो टू लेटरल सरफेस है, और ये जो है सर्विक्स वाला पार्ट, ठीक है। इनके बारे में हमको लिखना, सबके रिलेशन, कुछ के रिलेशन दिए हैं, कुछ के नहीं दिए हैं, इसलिए हम क्या करते हैं सबके फीचर्स लिख देते हैं, ठीक है। तो उसमें रिलेशन भी थोड़े बहुत कवर हो जाएंगे। तो सबसे पहले फंडस की बात करते हैं, ठीक है। फंडस की बात करते हैं, फंडस क्या है? फंडस एक पार्ट ऑफ द यूटरस है, और ये कहाँ पर होता है, above the opening of the fallopian tube. तो जैसे इसमें फैलोपियन ट्यूब दिख रही होगी, इसके ऊपर साइड ही तो है ना, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा कॉमन सेंस से लिख सकते हैं। दूसरा, free upper end of the uterus, ये क्या है, ये यूटेरस का जो है फ्री अपर एंड है ना, फ्री अपर एंड है, सिंपल सा, इसमें इससे कुछ अटैच है क्या बताओ, नहीं है, इसलिए तो फ्री है। तीसरा बताओ, ये कॉन्वेक्स है, कॉन्वेक्स दिख रहा है ना, देख देख के लिखना डायग्राम, अगर ये वाला तो बनाना है, ठीक है, और रिलेशन का एक डायग्राम बताऊंगा वो भी, और इसके बाद जो है बताना। तीसरा क्या बता सकते हो, कवर्ड विद द पेरिटोनियम. अब ये फ्री तो रहता है, लेकिन इसमें कोई अटैच तो नहीं रहता, लेकिन पेरिटोनियम इससे अटैच रहती है ना, बाकी स्ट्रक्चर अटैच नहीं रहता तो सिर्फ पेरिटोनियम अटैच रहती है। और क्या बता सकते हो, directed forward when the bladder is empty, क्योंकि देखो मैंने बताया था कि एंटी एंटीफ्लेक्शन और एंटीवर्जन कंडीशन में ये क्या कम रहता है, ब्लैडर के ऊपर रेस्ट करता है ना, तो रेस्ट करता है तो डायरेक्टेड फॉरवर्ड रहता है। कब, जब ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर एम्प्टी होता है, खाली रहता है ना, तब उसके ऊपर जो है डायरेक्टेड रहता है फॉरवर्ड, ठीक है, इतना समझ में आया। अगला देखो इसमें और क्या लिख सकते हैं कि ये फर्टिलाइज्ड oocyte is implanted. यहाँ पर जो क्या होता है, जो फर्टिलाइज्ड oocyte होता है वो यहाँ के इम्प्लांट करता है posterior wall of the fundus पे, या फिर बोल सकते हैं upper part of the body of the uterus. Simple हो गया, फंडस के बारे में इतना ही लिखना और कुछ नहीं। चलो अब चलते हैं बॉडी की ओर। तो अब यूटरस की बॉडी देखो, यूट्रस की बॉडी देख के क्या समझ में आ रहा है, ये कंटिन्यूएशन है विद the cervical canal, है ना, एट इंटरनल ओस, इंटरनल ओस और एक्सटर्नल ओस यहाँ पर जैसे कि दिख रहे हैं, उसका कंटिन्यूएशन है ना जी, सीधा सी बात है सर्वाइकल कैनाल का। अब बॉडी को हमने दो पार्ट में बांटे, इंटीरियर वेसाइकल सरफेस और पोस्टीरियर इंटेस्टाइनल सरफेस। भाई इंटीरियर को हम वेसाइकल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये सामने यूरिनरी ब्लैडर के रिलेशन पे आएगा ना, सीधी सी बात, मतलब इसके पीछे साइड क्या होगा, यूरिनरी ब्लैडर, क्योंकि हम पोस्टीरियर साइड से देख रहे हैं ना इसको, क्योंकि ये पोस्टीरियर सुपीरियर ट्रांजेक्शन है, तो इसके पीछे क्या होगा, यूरिनरी ब्लैडर। तो उसको क्या बोलते हैं, इंटीरियर साइड में रहता है और यूरिनरी ब्लैडर सामने रहता है ना यूरिन, बैक साइड में यूट्रस और वेजाइना रहती है, है ना। तो सिंपल सा है कि यूरिनरी ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर को बोलते हैं वेसाइकल, तो वेसाइकल सरफेस या इंटीरियर सरफेस। पोस्टीरियर साइड में क्या होता है, इंटेस्टाइन रहती है ना भाई, इसके सामने क्या होंगी, जस्ट इसके साथ जैसे कि ये पोस्टीरियर सरफेस है तो इसी में जो पूरी यहाँ पर होंगी पूरी की पूरी क्या होंगी, इंटेस्टाइन, तो इसको इंटेस्टाइनल सरफेस बोलते हैं, ठीक है। इसको तो हमने क्रॉस सेक्शन लिए इसलिए नहीं तो ये पूरा पैक रहता है। तो कॉन्वेक्स, अब ये सरफेस देखो, इसमें ये कॉन्वेक्स रहेगा क्योंकि वो उसके ऊपर लेटा रहता है ना, इस टाइप से पूरा का पूरा लेटा रहता तो ये कॉन्वेक्स हो जाता, तो पूरा का पूरा कॉन्वेक्स रहता। कौन सा, पोस्टीरियर सरफेस जो अभी हम देख रहे हैं, ये पोस्टीरियर सरफेस कॉन्वेक्स रहता है। और ये रिलेशन किसके रिलेशन में आएगा भाई, इंटेस्टाइन है तो coil of the terminal ileum ही आएंगे और सिग्माइड कोलन आएगा, सीधी बात है, तो हम इलियम और कोलन लिख सकते हैं। और यहाँ पर क्या होगी, पोस्टीरियर सरफेस है तो इसमें भी पेरिटोनियम रहती है, ठीक है। और इसके बाद क्या रहेगा इसमें, और ये फॉर्म करता है interior wall of the recto uterine pouch. अब रेक्टो यूटेराइन पाउच करता है ये फॉर्म। और, अ, अब देखिए इंटीरियर वाल है तो इंटीरियर वाला फ्लैट रहता है, ठीक है, फ्लैट रहता है वो, और वो यूरिनरी ब्लैडर के कॉन्टैक्ट पे आता है, उसमें भी पेरिटोनियम कवर करती है और वो फॉर्म करता है posterior, posterior superior wall of, posterior या superior wall of the uterovesical pouch. अब तो ये पाउच देख लो, पाउच कुछ नहीं है, सिंपल है, डायग्राम से देखो। मान लो कि बात ये क्या है, इसी को मान लो ये यूटरस है, चलो मैं बना ही देता हूँ, ठीक है, ये यूटेरस है। अब इसके नीचे क्या है भाई, ये यूरिनरी ब्लैडर है, ठीक है, और पीछे साइड क्या है, रेक्टम है। तो ये पेरिटोनियम आएगी इस टाइप से और ऐसे कवर होके जाएगी ना, तो दोनों पाउच बन रहे हैं। तो इंटीरियर साइड में एक पाउच बन रहा है, पोस्टीरियर साइड में दूसरा पाउच बन रहा है। तो वही बता रहा हूँ ना कि मैं कि पोस्टीरियर साइड में जो बन रहा है वो उसको क्या बोलते हैं, यूट्रो वेसाइकल पाउच, सॉरी जो इंटीरियर साइड में बन रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, यूट्रोवेसाइकल पाउच। तो ये वाला यूट्रोवेसाइकल पाउच है और पीछे का जो है रेक्टो यूटेराइन पाउच, क्योंकि रेक्टम के कॉन्टेक्ट पे आ रहा है, ठीक है। लेकिन बोल रहा है कि form the interior wall of the recto uterine pouch. अब रेक्टो यूटेराइन पाउच तो है, उसकी भी कौन सी वॉल बनाएगा ये, इंटीरियर साइड की, पोस्टीरियर थोड़ी बनाएगा, है ना। और जो हमारा यूट्रोवेसाइकल पाउच है इसकी कौन सी बाउंड्री बनाएगा, पोस्टीरियर, क्योंकि इंटीरियर ये पोस्टीरियर है, तो इसकी पोस्टीरियर इसकी इंटीरियर बनाएगा ना, सिंपल सी बात है।
चलो तो I hope कि आपको ये पूरा समझ में आ गया। अब हम देखते हैं आगे, ठीक है। आगे क्या देखेंगे, बॉडी इतना ही है, बॉडी में ज़्यादा कुछ नहीं लिखना, सिंपल से समझ में आ गया होगा कि क्या है भाई, ये उसमें ब्लैडर है तो उसमें वो है, तो किसमें पेरिटोनियम है, दोनों में पेरिटोनियम होगी और कौन सी पाउच बनाते हैं, फ्लैट है, कॉन्वेक्स है, ये पूरे फीचर्स लिख दिए। अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट, बॉडी पूरी क्लियरली समझ में आई होगी। अब इसके बाद लेटरल बॉर्डर देखते हैं और सर्विक्स ऑफ the uterus देखते हैं। अब पहले हम दोनों लेटरल बॉर्डर की बात करते हैं, तो दोनों लेटरल बॉर्डर सीधी सी बात है, देखो यहाँ पर सिंपल से लेटरल बॉर्डर दिख रही है दोनों की, है ना, तो हमने एक तरफ का लिया गया इसमें, तो इसमें देखो ये कैसे है, राउंडेड है, राउंड राउंड है ना, गोल गोल, एंड कॉन्वेक्स, और कैसा कॉन्वेक्स है, ठीक है, ये देखो कॉन्वेक्स। इसके बाद क्या है, प्रोवाइड करती है attachment broad ligament of the uterus. देखो ये पूरा का पूरा जो दिख रहा ना यहाँ पर ब्लू कलर का, ये पूरा का पूरा क्या ब्रॉड लिगामेंट है, जो इस पर देखो अटैच हो रहा है जाके वहाँ पर, ठीक है, पूरा लेटरल सरफेस पे। दूसरा क्या है, superolateral angle of the body of the junction of the body and the fundus, है ना, बॉडी एंड फंडस के बीच का होता है। देखो ये फंडस है और ये बॉडी, इन दोनों के बीच में ही तो आ रहा है जी, ठीक है, बॉडी ऊपर है, फंडस का भाग ये है, दोनों तो मतलब दोनों से अटैच रहता है ना, सीधी सी बात है। अब इसमें अटैच, और इसको ही क्या बोलते हैं पता है, जब ये दोनों से अटैच हो रहा है तो सुप एंगल बनता है, superolateral angle of body at the junction of the body and the fundus, उसको ही बोलते हैं कॉर्नुआ ऑफ यूटेरस। क्या बोलते हैं, कॉर्नुआ ऑफ यूटेरस, और कॉर्नुआ ऑफ यूटेरस बोलते हैं। और वो अटैचमेंट किसके लिए होता है, यूटेराइन ट्यूब वहीं पर आती है, लिगामेंट आता है। सिंपल सा बात है यार, ये फंडस है, ठीक है, फंडस है और ये बॉडी है, ये दोनों जाके यहाँ मिल रही हैं, तो ये तो जंक्शन है ना, और इस जंक्शन पे तो क्या आ रही है, ये यूटेराइन ट्यूब आ रही है, लिगामेंट ऑफ ओवरी भी यहीं से अटैच हो रहा है आके देखो, और राउंड लिगामेंट ऑफ यूट्रस भी तो यहीं आके थोड़ा सा उसका पार्ट अटैच हो रहा है ना, तो यही सब तो कहलाता है कॉर्नुआ ऑफ यूट्रस वाला भाग, जहाँ से ये सब अटैच्ड है, ठीक है। अब देखते हैं सर्विक्स ऑफ the uterus वाला भाग, उसमें इतने ही लिखना। अब देखते हैं सर्विक्स ऑफ यूट्रस जो इसमें दिखाई दे रहा है, सर्विक्स ऑफ, अब ये क्या है, लोअर पार्ट है, सिलेंड्रिकल पार्ट है यूट्रस का, और लोअर पार्ट जो होता है ये अब जो है इसके भी दो पार्ट होते हैं, एक सुप्रावेजाइनल पार्ट और एक वेजाइनल पार्ट। तो सुप्रावेजाइनल पार्ट के रिलेशन में क्या क्या आएगा, ये सुप्रावेजाइनल पार्ट है, इसके रिलेशन में जो है सामने की तरफ देखेंगे तो ब्लैडर आएगा, सीधी सी बात है, और पोस्टीरियर साइड में क्या आएगा, रेक्टो यूटेराइन पाउच और रेक्टम, जो अभी हमने बात की है। और दोनों साइड में क्या आएंगे इसके पता है, यूरेटर। देखो ये यूरेटर दिख रहा है कि नहीं, ये तो इसके रिलेशन पे आ रहा है, और you, a, uterine artery इसके रिलेशन पे आएगी, ठीक है। और जबकि वेजाइनल वाले पार्ट में क्या आएगा, space between the vaginal wall. अरे देखो इसको मैं सिंपल सा सा एक और डायग्राम है उसको तो मैं बताना भूल गया, ये इसमें जो है क्लियरली समझ में आ जाएगा पूरा का पूरा। और ठीक है, इस वाले डायग्राम पे देखो मैंने जैसे कि बताया था कि ये रेक्टम होता है, ठीक है, इसके बीच में एक पाउच बन रहा है, रेक्टो यूटेराइन पाउच, और ये दोनों पाउच, ये समझ में आ गया। ब्लैडर होता है, ये पेरिनियल बॉडी होती है, प्यूब। वैसे ज़्यादा कुछ इसमें दिया नहीं है ये वाले पे रिलेशन पे, बस इसमें दो रेक्टो यूटेराइन पाउच और इसके बारे में बताया गया। बाकी आपको समझ में आएगा कि कौन सा कॉन्वेक्स होता है ना, कौन सा क्या पूरा स्ट्रक्चर। चलो तो अभी वेजाइनल वाले पार्ट की बात करते हैं। जो वेजाइनल वाला पार्ट है, तो अब इसमें रिलेशन में समझ में आता होगा कि इंटीरियर में तो क्या है वेजाइना के, ब्लैडर है, और क्या है इसके इंटीरियर में, ब्लैडर के बाद रेक्टो यूटेराइन पाउच है कि नहीं, ये रेक्टो यूटेराइन पाउच आ रहा है उसके कॉन्टेक्ट में, और रेक्टम भी आ रहा, रेक्टो यूटेराइन पाउच ये जो हमारा है बैक साइड में आता है, सॉरी देखो इंटीरियर साइड में ब्लैडर आ गया और पोस्टीरियर साइड में आता है ये पीछे साइड में जो है रेक्टो यूटेराइन पाउच और रेक्टम आता है। और दोनों साइड जो मैंने बताया था यूरेटर और यूटेराइन आर्टरी जो अभी उसमें देखे थे हमने। वेजाइनल पार्ट की बात करते हैं और नीचे आ गए तो उसमें जो है स्पेस होता है between the vaginal wall, vaginal fornix इसमें होता है, और ये जो है एक्सटर्नल ओस इसमें होता है। बस इसमें ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना। सर्वाइकल कैनाल के बारे में थोड़ा सा याद रखना कि इसमें जो इंटरनल ओस एक्सटर्नल ओस के इसमें ओपन होता है, और इसके बाद जो बस ज़्यादा इसमें कुछ याद रखने वाली बात नहीं है। बस अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे लिगामेंट ऑफ द यूटेरस, और इसके बाद जो है उसकी आर्टरियल सप्लाई और लिम्फेटिक ड्रेनेज। ठीक है, लिगामेंट देख लेंगे, वो सपोर्ट ऑफ यूटेरस में आ जाएंगे। तो ये वीडियो आपको जो है पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। तो आई होप कि इतना आपको समझ में आया होगा। Thank you.